नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, Lok Sabha में तीन कृषि कानूनों की वापसी को लेकर बिल पेश किया गया था, जो कि अब पास हो चुका है। ये बड़ा झटका है लगातार उन लोगों के लिए जो लगातार कृषि कानून को लेकर राजनीति कर रहे थे। और इसी बीच राकेश टिकैत का बड़ा बयान सामने आया है। राकेश टिकैत का कहना है कि हम आंदोलन को अभी भी जारी रखेंगे, क्योंकि MSP को लेकर सरकार बात नहीं कर रही है। एक तरफ जहां पर केंद्र सरकार की तरफ से आज Lok Sabha में जो कृषि कानून है तीनों उन्हें वापस ले लिया गया है, तो वहीं दूसरी तरफ अभी तक जो आंदोलन शुरू हुआ था वो तीनों कानूनों को लेकर शुरू हुआ था। लगातार किसान नेताओं की तरफ से, टिकैत गैंग की तरफ से ये कहा जा रहा था कि ये तीनों कृषि कानून वापस होने चाहिए, उसके बाद ही हम हटेंगे। जब उन्नीस नवंबर को देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने कह दिया कि हम तीनों कृषि कानूनों को वापस लेंगे, तो इन्हीं ने किसान नेताओं का कहना था कि अभी जो बिल है वो संसद में पास नहीं हुआ है, लिखित में कैंसिल नहीं हुआ है, रद्द नहीं किया गया है। और आज अगर Lok Sabha में पास कर दिया गया है, Lok Sabha के द्वारा अब जो है वो रद्द कर दिया गया है कानून। अब आज के दिन में ही खबरें ये भी आ रही हैं कि Rajya Sabha में भी कानून को पेश किया जाएगा, पर वहीं पर असली चेहरा जो है वो राकेश टिकैत और विपक्ष का वो जनता के सामने आ चुका है। अब राकेश टिकैत कह रहे हैं कि हम चार दिसंबर के बाद नई रणनीति बनाएंगे, नई रूपरेखा बनाएंगे और उसके बाद बताएंगे कि आंदोलन को किस तरीके से चलाना है। एक तरफ राकेश टिकैत है जहां पर बड़ा मास्टर स्ट्रोक, यानी कि अगर पहले ही प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री narendra modi की तरफ से कह दिया गया था कि कानून को वापस लिया जा रहा है, तो उसको लेकर लगातार राजनीति करने वाले नेताओं के लिए ये बड़ा झटका है और इसीलिए राकेश टिकैत का असली चेहरा अब लोगों के सामने आ रहा है। वहीं पे अगर हम सदन की बात करें तो सदन में लगातार विपक्ष जो है वो हंगामा कर रहा है और इसी हंगामे के बीच कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर की तरफ से बिल को, तीनों कृषि बिल को, बिलों को पेश किया गया और उसके बाद स्पीकर के द्वारा इसे रद्द कर दिया गया। जब ज्यादातर बहुमत में इसमें वोट डाले गए तो ये रद्द हो गया है कि उसके बाद लगातार Congress और विपक्षी पार्टियों की तरफ से सदन में लगातार हंगामा किया जा रहा है और विपक्ष जो है वहां पर कार्रवाई नहीं होने दे रहा है। और लगातार Congress के नेताओं का कहना है कि जो बिल है उस पर चर्चा होनी चाहिए। अब बिल को लेकर जिस तरीके से बार बार पे सदन में हल्ला मचाया जा रहा है, बार बार पे जो नेता हैं वो बेल में उठकर आ रहे हैं, कार्रवाई को स्थगित किया जा रहा है, तो इस बात से ये बात साफ होती है कि चुनाव आने वाले हैं पंजाब और उत्तर प्रदेश में और उसी के लिए एक तरफ राकेश टिकैत परेशान है जब उनका चेहरा जनता के सामने आ चुका है, क्योंकि बौखलाहट अब राकेश टिकैत के सामने आ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्षी पार्टियां जिस तरीके से लगातार राजनीति कर रही हैं, अब कहीं ना कहीं ये चीज भी सामने आ रही है कि उत्तर प्रदेश में चुनाव है, पंजाब में चुनाव है और वहां पर अपनी पार्टियों को साधने के लिए चार वोटों के लिए लगातार राजनीति की जा रही है। राकेश टिकैत कह रहे हैं कि चार तारीख के बाद वो अपने संगठन के साथ मीटिंग करेंगे और उसके बाद वो आंदोलन को नई रूपरेखा देंगे।
अब ये रूपरेखा देने की बात कहां तक रही? जब आंदोलन पिछले साल 2020 26 नवंबर को शुरू किया गया था तो लगातार इन्हीं नेताओं की मांग थी कि कृषि कानून को रद्द कर देना चाहिए, कृषि कानून के किसान नेताओं के लिए ठीक नहीं है, किसानों के लिए ठीक नहीं है। और मानसून सत्र 2020 में जब इस कानून को लाया गया था, तीनों कानूनों को केंद्र सरकार के द्वारा लाया गया था, तो उस वक्त पे मानसून सत्र में सदन में इस बिल पर चर्चा हुई थी। और आज वही विपक्ष की तरफ से लगातार कहना था कि कानून को वापस कर देना चाहिए, कानून को नहीं लाना चाहिए। और आज अगर कानून को वापस ले लिया गया है Lok Sabha में, तो यही विपक्ष है वो लगातार हंगामा कर रहा है कि इस पर चर्चा कीजिए। MSP को लेकर लगातार बातों को उठाया जा रहा है। राकेश टिकैत बार बार पे MSP को लेकर सरकार को घेरने का प्रयास करते हैं और ये कहते हैं कि MSP पर कानून बनाया जाना चाहिए, MSP को लेकर सरकार हमसे बात करे। अगर MSP को लेकर भी बात की जाए तो MSP हो या फिर एग्रीकल्चर, ये पूरा का पूरा मैटर राज्य सरकारों के अंडर आता है। पर उसके बावजूद भी केंद्र सरकार पे बार बार पे दबाव बनाने के लिए, इलेक्शन जो आने वाले हैं उन पर अपना नाम चमकाने के लिए किसान नेताओं की तरफ से लगातार राजनीति की जा रही है। केंद्र सरकार की तरफ से साफ सीधा संदेश दे दिया जा चुका है, एक तरफ विपक्ष को तो दूसरी तरफ किसान नेताओं को, कि जब बिल वापस हो चुका है और सदन में जब कार्रवाई चल रही है तो उसे बार बार पे स्थगित क्यों किया जा रहा है? आखिरकार क्या चाहता है हमारे देश का विपक्ष Lok Sabha में इस तरीके से हंगामा कर कर, जिस कृषि कानून को लेकर लगातार राकेश टिकैत को Congress, समाजवादी पार्टी या फिर ममता बनर्जी की तरफ से लगातार सपोर्ट किया जा रहा था, बार बार पे कहा जा रहा था कि तीन जो कृषि कानून आए हैं वो किसानों के लिए ठीक नहीं है, किसान जो है वो इससे परेशान है। आज अगर केंद्र सरकार की तरफ से फैसला ले लिया जाता है, देश के प्रधानमंत्री की तरफ से कहा गया था कि तीन कृषि कानून जो हम लेकर आए हैं वो दे किसानों के लिए लेकर आए थे और वापस ले रहे हैं हम देश के लिए, तो उसके बावजूद भी विपक्ष लगातार राजनीति पर अड़ा हुआ है। और यही Congress के नेता अब लगातार Lok Sabha में हंगामा मचा रहे हैं, सिर्फ इस बात के लिए कि आखिरकार जिस चीज को लेकर, जिस कानून को लेकर Congress की पार्टी राजनीति कर रही थी, प्रियंका वाड्रा अपना नाम चमकाने का प्रयास कर रही थी, Rahul gandhi बार बार पे देश के प्रधानमंत्री को लेकर जो ट्वीट कर रहे थे, राकेश टिकैत बार बार पर जो किसानों को बरगलाने का काम कर रहे थे, आज अगर उन्हीं सारी चीजों पर पानी फेर दिया गया है केंद्र सरकार की तरफ से, BJP की तरफ से, या फिर कहें कि Lok Sabha में आज जिस तरीके से प्रस्ताव पास कर दिया गया है, तीनों कृषि कानूनों को Lok Sabha में रद्द कर दिया गया है, वापस ले लिया गया है, उसके बावजूद भी लगातार आखिरकार इस बात पर राजनीति क्यों? क्योंकि राजनीति इसी बात को लेकर हो रही है, क्योंकि अखिलेश यादव की बात करें, प्रियंका वाड्रा की बात करें तो 2022 के उत्तर प्रदेश में चुनाव आने वाले हैं विधानसभा के, और इसी को लेकर बार बार पे तीन कृषि कानूनों को लेकर एक तरफ प्रियंका वाड्रा की तरफ से बयानबाजी हो रही थी तो वहीं पर राकेश टिकैत की तरफ से लगातार बयानबाजी हो रही थी और वो हमारे देश के किसानों को बरगलाने का प्रयास कर रहे थे। 2022 के चुनावों को लेकर अखिलेश यादव का भी ये कहना था कि अगर तीनों कृषि कानून वापस नहीं होते तो जो किसान है वो एक मत होकर योगी आदित्यनाथ को वोट नहीं देंगे, सरकार कहीं ना कहीं हमारी आएगी। बार बार पे जिस तरीके से नारे लगाए जाते हैं कि 22 में 22 साइकिल या फिर अब गठबंधन करके सारा का सारा विपक्ष अब योगी आदित्यनाथ को उत्तर प्रदेश में हराने के लिए बैठ चुका है, पर वहीं जो रणनीति है योगी सरकार की वो लगातार आगे बढ़ती जा रही है। जहां एक तरफ गन्ने का पैसा बढ़ाया गया है तो वहीं केंद्र सरकार की तरफ से आज तीनों कृषि कानूनों को वापस ले लिया गया है। यह Lok Sabha में एक बड़ी कार्रवाई है BJP की तरफ से, जिसको लेकर आज विपक्ष पूरी तरीके से दंग है और आज अगर बात करने को कोई मैटर नहीं बचा है तो इसीलिए बार बार पर Lok Sabha में इस तरीके से हंगामा मचाया जा रहा है, बातों को उछाला जा रहा है और ना ही तो किसी को बात करने दी जा रही है। जब स्पीकर की तरफ से कई बार कहा जा रहा है कि शांत हो जाइए, बेल से बाहर जाइए, सीटों पर बैठ जाइए जब किसी चीज को लेकर चर्चा होगी, पर उसके बावजूद भी Congress और जो अन्य विपक्ष की पार्टी है वो लगातार हंगामा मचा रही है, हंगामा मचा रही है बेल में। यहीं पर अगर बात करें हम पंजाब में आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर, लगातार इन्हीं नेताओं की तरफ से कहा जा रहा था कि पंजाब के किसान हैं, हरियाणा के किसान हैं। यहाँ पर अगर आपको बताएं कि MSP को लेकर जिस तरीके से बार बार पे राजनीति करने के लिए नेता सामने आ रहे हैं, तो हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पहले ही कह चुके हैं कि MSP पे कानून बनना असंभव है, क्योंकि अगर MSP पे कानून बनता है तो सरकार के ऊपर कहीं ना कहीं दबाव बन जाएगा और सरकार को वो फसल खरीदनी पड़ेगी। अगर किसान की फसल को कोई नहीं खरीदता तो फिर किसानों की तरफ से दबाव डाला जाएगा केंद्र सरकार के ऊपर कि आप हमारी फसल खरीदिए, क्योंकि MSP पर कानून बन चुका है। इसीलिए उन्होंने साफ शब्दों में कह दिया था कि अब MSP पर कानून बनना असंभव है। वहीं पर अगर पंजाब को लेकर बात की जाए, पंजाब यानी कि हरियाणा में इस किसान आंदोलन को संभालने वाले नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी की बात की जाए तो लगातार अपने आप को किसान नेता कहने वाले लोग जो हैं, एक तरफ राकेश टिकैत हैं जो लगातार उत्तर प्रदेश के चुनावों को प्रभावित करने के सपने देखते हैं और फिर कहते हैं कि योगी आदित्यनाथ को कोई वोट ना दे, विपक्ष को लेकर उनकी तरफ से कोई वोट नहीं आता, तो वहीं पर गुरनाम सिंह चढ़ूनी जो ये कहते हैं कि हरियाणा के किसान उनके साथ हैं, तो वो भी पंजाब मिशन पंजाब के तहत अपनी पार्टी बनाने का ऐलान कर चुके हैं और उन्होंने भी कहा है कि वो पंजाब में पंजाब मिशन के तहत उन्होंने एक दल बनाया है जो कि चुनाव लड़ेगा और उन्हीं के नेता यानी कि उनके उनके द्वारा चुने गए बुद्धिजीवी अब पंजाब में चुनाव लड़ेंगे। यानी कि जो किसान नेता हैं वो लगातार किसानों के नाम को लेकर राजनीति कर रहे हैं, चुनाव आने वाले हैं और कहीं ना कहीं पार्टियों को या फिर जिस तरीके से सत्ता में अपना नाम चमकाने का प्रयास कर रहे हैं, तो ये आगे से ना सही पर ये जिस तरीके से बैकडोर से पार्टी चलाने का प्रयास कर रहे हैं वो आज देश की जनता को लगातार दिख रहा है। और एक यही बड़ा कारण है कि आज अगर Lok Sabha में कानून को ये प्रस्ताव है उसे पास कर दिया गया है, कानूनों को रद्द कर दिया गया है, वापस ले लिया गया है, तो उसके बाद जो विपक्ष का हंगामा है, राकेश टिकैत की बयानबाजी है, इसको लेकर देश की जनता लगातार समझ रही है कि ना ये किसान नेता है, ना ये किसान के नेता हैं, किसानों को लेकर राजनीति कर रहे हैं। और ये राजनेता जो बने हुए हैं, जो लगातार केंद्र सरकार और अपने आप को किसानों का मसीहा बनाते हैं, ये भी किसानों के मसीहा नहीं है। कहीं ना कहीं पर अपनी राजनीति चमकाने के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा था, वो भी किसान के कंधे पर बंदूक रख के देश के प्रधानमंत्री से सवाल किए जा रहे थे। और आज अगर देश के प्रधानमंत्री ने कानूनों को वापस ले लिया है, Lok Sabha में पास हो गया है और कानूनों को पीछे ले लिया गया है, तो अब विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं बचा है। राकेश टिकैत के पास अब कोई मुद्दा नहीं बचा है देश में दंगे भड़काने का और लोगों में अराजकता फैलाने का। और यही बड़ा कारण है कि विपक्ष और राकेश टिकैत और राकेश टिकैत गैंग है वो लगातार इस तरीके से बौखलाया हुआ दिख रहा है। आपको इस पूरे के पूरे टॉपिक पर क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।